आपकी दुकान स्टोर में रखे सामान का पूरा खाता तयार करने तक बिग ब्लेस हर कारोबारी की खुशियों की चाबी खुशियों की अपनी दुकान उतरप्रदेश के हर दोई जिले में इन दिनों किसान मश्रूम की खेती पर काफी जोड दे रहे हैं ये किसानों की पहली पसंद है क्योंकि इसमें जगे और लागत कम लगती है जबकि दाम अच्छा मिलता है कुछ किसान धान की पराली का भी इस्तमाल मश्रूम उगाने के लिए बूसे के तौर पर करते हैं इस फॉर्म में 20,000 रुपए लागत पर महीने में लगभक 80,000 रुपए की कमाई हो रही है इसलिए किसानों की आये बढ़ाने के लिए इसकी खेती सबसे अच्छी मानी जा सकती है अच्छी कॉलिटी का मश्रूम उगाने पर 90-95 रुपए प्रती किलो तक की लागत आती है जबकि उसका दाम बजार में 600 रुपए प्रती किलो तक बहुत जाता है जिले में कई किसान इसकी खेती से अपनी किस्मत बदलने का काम कर रहे हैं कुछ किसान दूसरे को ट्रेंड वीस के लिए कर रहे हैं वहीं बता दे कि भूसे को करीब 2 दिन तक पानी में भीगोए जाता है गेहूं का चोकर, जिम्स, यूरिया, मुर्गी की खाद और साथी नीम की खली को अच्छी तरीके से बताई गई मात्रा और नियम के अनुसार मिलाया जाता है करीब 20 फीट लंबा और 6-8 फुट चोड़े बूसे के मिश्न को फर्श पर फैला दिया जाता है, उसकी उचाई करीब 2-5 फीट रखी जाती है, इसे पॉलिथीन और बोरे में धग दिया जाता है, वहीं रखने वाली जगे का बतादे 50-52 डिगरी तक का तापमान लेता है, करीब 13-14 दिनों के अंदर में इसे ठंडा करने के बाद में खाग और मश्रूम के बीच को मिलाकर बैग में भरकर धक कर रख दिया जाता है, इसके बाद 17-22 दिन में इसके कवक फैले लगते हैं, वहीं बताते हैं कि अंदा इम्राहिम पूर निवासी ने बताया कि उन्हों में मश्रूम की काफी मांग है, वहीं जिला उद्यान अधिकारी ने बताया कि मश्रूम 500 से देकर 800 रुपे किलो तक दिली के अजात पूर मंडी में बिग जाता है, कुछ मश्रूम 200 रुपे किलो भी है, वहीं कोरोना काल से मश्रूम की मांग जादा बढ़ गई है, क्योंक से आपके दुकान पर ग्रहक को लाने तक, बिग ब्लेस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान झाल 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 झाल